वेलकम टू माई बिलोग दोस्तो आज के बिलोग में हम आप लोगों को दोस्तो लेके जाने वाले हैं उना वाला जी मंदिर जो की जहांसी से 10 या 15 किरो मीटर की धूरी पर है दोस्तो हम आपको दिखाना चाहते हैं दोस्तो और वहां की जो जो अच्छी अच्छी चीजे हैं वो हम आपको दिखाएंगे तो दोस्तो आसा करते हैं कि आप ये वीडियो हमारा पूरा देखोगे तो बने रहना दोस्तो हमारे वीडियो में तो चलते हैं दोस्तो तो फ्रेंड अभी हम पहुंच चुके हैं उना वाला जी मंदिर और ये देख सकते हो ये दोस्तो बाहर का नजारा है ये देखिए और हम अंधर का नजारा दिखाते हैं ये यहां दोस्तो दुकाने वगेरा भी लगी हुई है यहां आप वो प्रसाद पहले नहाने से पहले ही बाहर से ही लेना पड़ता है और फिर अंधर जाना पड़ता है तो इसलिए दोस्तो प्रसाद वगेरा पहले बाहर से ही लेके जाएं और हम यहां के बारे में आपको कुछ बताते हैं तो दोस्तो यहां की मंदर की मन का यह है कि दोस्तो कैसे भी रोग से पीलत व्यक्ति हो कोई भी रोग है दोस्तो तो वो यहां पर आके दोस्तो और इस नदी में नहाए तो उसका रोग ठीक हो जाएगा दोस्तो और ये मंदिर बहुत काफी पुराना मंदिर है दोस्तों और हम लोग भी यहां दर्सन करने के लिए आये हुए थे जो कि हम लोगों ने दर्सन बाज में करेंगे कहले दोस्तों यहां पर नहाना होता है यह देखिए यहां यह नधीता मजारा और देखते हैं दोस्तों आगे चलते हैं और दिखाते हैं आपको यहां पर हज्जारों में लोग आते हैं रोज डेली दिन लोग यहां दोस्तों हज्जारों की भीड होती है और बहुत ही भीड होती है दोस्तों यह देख सकते हो इतने वील को देखते हुए हम लोग भी भाई यहाँ पे आ चुके हैं तो हम लोगों को भी नहाना है अभी तो हम लोग भी भाई सोच रहे हैं कि हम लोग भी नहा लें थोड़ा और आप लोगों को यहाँ का नजारा भी दोस्तों दिखा दें तो तो देखिए दोस्तों कितने लोग नहा रहे हैं यहाँ पर सभी अपने अपने वाई कोई किसी से बिलकुल भी मतलब नहीं है अपना अपने मतलब काम में बैसते वाई ऐसे काम में बैसते होते ऐसी वाई अपने अपने कोई किसी से पूछ नहीं कहता है और अपना अपना जि किसी से कोई मतलब नहीं है तो यह दोस्तो फिले का जो मरन नदी का यह पुल है जो कि नया बनने जा रहा है और काफी भील होते हैं यहाँ दोस्तो यहाँ पर जिस लोगों को चरम रोग होता है वो लोग ज़्यादा आते हैं है और जादा यहां पर भीर होती है है तो देख सकते हो इतनी पींजान हो रही है है । परइवाइशाब दे दूसतो फह लेके पाणी में कुछ होगी है और देख सकते हो दोस्तो बहुत ही मज़ा कर रहे हैं दोस्तों पारिboy देखाते हैं आपको यहां नदी का नजारा दोस्तों देख सकते हो फूर मौला भी भाई पानी और डली हुए है और देखिए नजारा नदी का नजारा देगी है और इन भाई शाप को देगी है यह भाई शाप देगी है अपनी फैमली के साथ में नहा रहे हैं देखिए भाई शाप को और भी देख सकते हो गाई इस काफी अच्छा लगा और दोस्तों हम लोगों का भी नहाना दोना हो गया है और अभी हम लोग नहा दो के बस त्यार दो के हमारा जल बगएरा सब चड़ चुका है तो दोस्तों अ हमें जल बगएरा चड़ा दिया है और तब हम लोग ऊपर की वर जा रहे हैं और बस थोड़ी देर में हम लोग घर के लिए नकलेंगे और फोड़ा यहां पर घुन फिर भी लेंगे तो दोस्तों आई होके आप लोगों को हमारा एक छोटा सा ब्लोग का संद आया होगा दो दोस्तों आप लोगों को रोग वगएरा ऑजरे कोई भी दिक्त हो तो यहां पर आ जाना आपूँ एक रिम्लों हनड़ पैसंट आपका खोऊ these रहाई उस आपका लोग हो आपका दो जड़ से खता हो जाएगा इस नदी में हमांने की यही मानता है कि आपका कोई भी रोग ह हैं तो तब तक के लिए जय बाला जी नहराज कि जय ऑप को मारा छोटा सब्कूलिगा अच्छा लगा हो तक नाईक और शेर वाला बटन तोड़ दो और जल्दी जल्दी से लाइक करो और कमेंट करो तो मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट बिलोग में तप तप दिलिये वाई वाई वाई